Okay guys, I hope तुम बहुत ज़्यादा अच्छे होगे। सो आज से हम एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, वो है law of manifestation, law of attraction की। Yes you heard it right. अब जब तक हमारी workshop नहीं हो जाती, जो कि हमारी workshop है eighteenth, nineteenth and twentieth October में, टोटल तीन दिन workshop चलने वाली है, डेली की तीन घंटे क्लासेस होने वाली है। तो मैंने सोचा कि तुम्हारे लिए मैं छोटी छोटी सी एक डेमो क्लासेस स्टार्ट कर दूं, और ये डेमो क्लासेस ग्यारह बारह दिनों तक चलती रहेगी जब तुम्हारी workshop नहीं हो जाती। तो अगर तुमको workshop का पार्ट बनना है, मेरे से Law of Attraction और मैनिफेस्टेशन अच्छे से सीखना है, तो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, तो उस पर जाओ और जाके सीखो। सो आज हम देखेंगे the basics of law of attraction की बेसिक्स क्या क्या होते हैं Law of Attraction के। उनमें ना हम इन सात चीज़ों के बारे में देखने वाले हैं। एक बार देख लो, लास्ट वाला taking inspired action is very very important. पहला आता है like attracts like. Yes you heard it right. तुम जिस चीज़ को भी लाइक करोगे ना, तुम जिस भी चीज़ को लाइक करोगे तुम वही चीज़ अट्रैक्ट करते हो। अब तुम कहोगे कि भैया हम तो success भी लाइक करते हैं, राइट, पर हमारे पास तो फेलियर आते हैं। Like should be followed by the actions. अब तुम कह रहे हो कि तुमको सक्सेसफुल बनना है, पर तुम सक्सेसफुल होने के लिए कोई भी ऐसे एक्शंस नहीं ले रहे हो, तब तुम कैसे तुम्हारा काम चलेगा? तो you need to understand one thing कि जो चीज़ को तुम लाइक करो ना, तुमको ये चीज़ भी पूछनी है कि यार क्या ये मेरे को मेरे गोल के पास लेके जा रही है या नहीं लेके जा रही। क्योंकि Law of Attraction ना कोई जादू नहीं है, कोई ये मैजिक नहीं है, ये है सिंपल साइंस, ये है साइंस ऑफ इमोशंस, ये है science of belief systems, science of neurons, ये तुम्हारा पूरा दिमाग का साइंस है, ये पूरा यूनिवर्स का साइंस है। जब मैं कहता हूँ ना law of universe, तो law of universe का मतलब ये होता है कि वो चीज़ें जो कभी भी चेंज नहीं हो सकती हैं। यूनिवर्स जितना बाहर है उतना ही यूनिवर्स तुम्हारे अंदर भी। एक छोटा सा तुमको एग्जांपल देता हूँ। तुमने श्री कृष्ण की एक पिक्चर देखी होगी, जब श्री कृष्ण अपना मुंह खोलते हैं तो उनके मुंह के अंदर पूरा ब्रह्मांड होता है, वैसे ही तुम्हारे अंदर भी पूरा ब्रह्मांड है। ये यूनिवर्स बना है तीन कंपोनेंट से, which is oxygen, nitrogen and hydrogen, और वही तीन कंपोनेंट्स तुम्हारे अंदर हैं। बस तुमको वाइब्रेशंस और फ्रीक्वेंसीज को मिक्स एंड मैच करना है, राइट। नाउ अब जो हमारा दूसरा टॉपिक आता है वो आता है thoughts become things. Yes you are it right, thoughts become things. तुम्हारे विचार जिस तरीके से होंगे, तुम जिस तरीके से चीजों को तुम सोचने वाले हो, वैसे ही तुम्हारे एक्शंस होने वाले हैं। अगर तुम ये कहोगे ना कि यार मेरे को, मैं दुखी हूं, मैं परेशान हूं, तो तुम्हारी जिंदगी परेशान बन जाएगी। तब तुम दुखी वाले ही एक्शंस लेने लगोगे। तुमने काफी सारे लोगों को देखा होगा जब भी वो दुखी होते हैं ना, वो शराब पीने चले जाते हैं, तो वो सैड एक्शंस होते हैं। और जितने भी लोग खुश होते हैं तब वो हैप्पी वाले एक्शंस लेते हैं, वो खुशी के अंदर एक्शंस लेते हैं, तब उसके रिजल्ट ज्यादा आते हैं, क्योंकि हैप्पीनेस की जो फ्रीक्वेंसीज और वाइब्रेशंस होते हैं ना, बहुत ज्यादा हाई रहती है, राइट। नेक्स्ट आता है आपका emotions as the indicators. At the end of the day तुम्हारे जो एक्शंस हैं वो तुम्हारे इमोशंस डिक्टेट करते हैं। अब तुमने एक चीज़ देखी होगी, जब भी तुम उदास फील करते होगे, जब भी तुम सैड फील करते होगे, तब तुम बहुत ही ज़्यादा लेजी हो जाते हो, जब तुम बहुत ज़्यादा लथार्जिक हो जाते हो, तब तुम एकदम फ्रीज हो जाते हो। पर जब तुम खुश फील करते हो तब तुम एक्चुअली में एनर्जेटिक हो जाते हो, तुम्हारी बॉडी मूवमेंट्स अच्छे से चलने लगती हैं। तो हमेशा अपने इमोशंस पर फोकस करना है। जो हम workshop के अंदर हम पूरा इमोशनल मैनेजमेंट सीखने वाले हैं कि अपने इमोशंस को किस तरीके से समझ के चैनलाइज करें। इमोशंस को कंट्रोल नहीं करना है, इमोशंस को सप्रेस नहीं करना है, इमोशंस को समझ के उनको चैनलाइज करना है, उसको राइट दिशा देनी है, पानी का बहाव बनाना है, पानी को रोकना नहीं है। अगर पानी को रोकोगे तो बाढ़ आ जाएगी। तो पानी का सही जगह पर बहाव बनाना है कि इमोशंस तुम्हारे कहाँ पर जाना चाहिए। अगर गुस्सा है तो गुस्सा कहाँ पर जाना चाहिए, खुशी है तो खुशी कहाँ पर जानी चाहिए। ये सब चीज़ों पे हम workshop के अंदर सीखने वाले हैं। नाउ फिर आता है आपका दैट बिलीफ एंड फेथ। जब भी मैं बात करता हूँ ना law of attraction, law of universe, इन सब चीज़ों के बारे में, तो इन सब में ना ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि तुम्हारा बिलीफ होना चाहिए, तुम्हारा फेथ होना चाहिए भगवान पर, गॉड पर, अल्लाह पर, जीसस पर, गुरुजी पर भरोसा पूरा होना चाहिए। ये नहीं कि 99% नहीं करना है कि यार हाँ मेरे को 99% तो है पर मेरे को 100% नहीं है। तुमको 99% नहीं रहना है, तुमको पूरा 100% बिलीफ रखना है। जब तक तुम 100% बिलीफ नहीं रखोगे यूनिवर्स पर, तब तक यूनिवर्स तुमको देने वाला नहीं है। इसका कहने का मतलब यह है कि तुमको 100% बिलीफ खुद पर रखना पड़ेगा कि जो भी तुम एक्शंस ले रहे हो उसके राइट रिजल्ट्स आने ही आने वाले हैं। कभी भी एक नेगेटिव बिलीफ में नहीं जाना है। फॉर एग्जाम्पल, तुमने इसका एग्जाम्पल देता हूँ, इससे काफी सारे लोग रिलेट कर पाएंगे। तुमने पूरे साल अच्छे से मेहनत करी, किसी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करा या किसी इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन करा। अगर उस इंटरव्यू एग्जाम से एक घंटे पहले तुम्हारे इमोशंस ऊपर नीचे हो गए ना, तुम्हारे बिलीफ सिस्टम ऊपर नीचे हो गए, तो तुम्हारे पूरे साल की मेहनत ही चली जाएगी। वहीं पर आके कंपटीशन तुम्हारा सारा खत्म हो जाता है। एक इंसान है जिसने पूरे साल मेहनत करी है पर उसका बिलीफ सिस्टम बहुत ज्यादा वीक है, जो हम workshop के अंदर अच्छा करेंगे, उसके इमोशंस बहुत ज्यादा वीक है, राइट। सारी चीजें पढ़ी, सारी किताबें पढ़ी, पर एग्जाम से पहले उसके दोस्त से लड़ाई होगी, घर वालों ने कुछ कह दिया, या न्यूज़ के अंदर कुछ सुन लिया, या फिर उसकी गर्लफ्रेंड से लड़ाई होगी, बॉयफ्रेंड से लड़ाई होगी, उसके बिलीफ सिस्टम नीचे चले जाएंगे। जो उसकी जितनी भी प्रिपरेशन होगी वो सारी प्रिपरेशन उसकी खत्म हो जाएगी, रिजल्ट्स बिल्कुल नीचे आएगा। फिर वो सेल्फ डाउट के अंदर चला जाएगा कि यार मेरा रिजल्ट ऐसे खराब क्यों आया। खराब इसलिए आया पगले क्योंकि तेरे बिलीफ सिस्टम वीक थे। तूने पढ़ाई पर तो काम कर लिया, तूने सारी किताबें पढ़ ली, तूने सारे मॉक टेस्ट दे लिए, सारे एग्जाम्स दे लिए, सारे मॉक इंटरव्यूज दे लिए, पर तूने अपने बिलीफ सिस्टम पर काम नहीं करा, तूने अपने इमोशंस पर काम नहीं करा। यही एजुकेशन सिस्टम के अंदर एक कमी है कि लोग इमोशंस और बिलीफ्स पर काम करना नहीं सिखाते हैं। Law of attraction का बहुत ही छोटा सा पार्ट है इमोशंस एंड बिलीफ्स, पर इसके नीचे बहुत डीपर लेवल के लेयर्स हैं जो तुमको सीखनी पड़ेगी। जितनी जल्दी सीखोगे उतनी ही आगे बढ़ने वाले हो। अब ऐसा नहीं है कि मैं तुमको यूट्यूब पर चीजें नहीं सिखाने वाला हूं, मैं यूट्यूब पर भी फ्री के लेक्चर्स देने वाला हूं, पर जो चीज तुमको 9 घंटे के अंदर मिलेगी ना, जो तुमको अंदर 3 दिन के अंदर स्ट्रक्चर्ड वे के अंदर मिलेगी, तुमको पीडीएफ भी मिलेगा, तुमको लाइफ टाइम की रिकॉर्डिंग्स भी मिलेगी, वो तुमको यूट्यूब के अंदर 2 साल के अंदर मिलने वाली है। मैं ये नहीं कह रहा कि मैं सिखाऊंगा नहीं, मैं सिखाऊंगा, पर वक्त लगेगा।
और ये चीज समझो, नॉलेज को वैल्यू देना स्टार्ट करो, तभी वो नॉलेज तुमको वैल्यू देगी। समझो इन सब चीजों को, राइट। नेक्स्ट आता है हमारा that gratitude. You have to be grateful. Universe ना ग्रैटिट्यूड पर चलता है। यूनिवर्स कहता है कि भाई मैंने तुमको जितनी सारी चीजें दी हैं, मैंने तुमको The Shikhshit Talks दे दिया, मैंने तुमको आ, खाने के लिए खाना दे दिया, रहने के लिए घर दे दिया, पीने के लिए पानी दे दिया, सांस लेने के लिए ऑक्सीजन दे दिया, इतनी सारी चीजें दे दी, पर तुम इन सब चीजों के लिए ग्रेटफुल ही नहीं हो। पर तुम कहोगे भाई हम तो ग्रेटफुल हैं। ग्रेटफुल तुमको फील करना होता है। जब तुम ग्रेटफुल फील करोगे ना तो तुम ऑटोमेटिकली खुश हो जाओगे। पर तुम होते नहीं हो, तुम तो ये चीज कहते हो कि मेरे पास ये नहीं है वो नहीं है। एक बार डिसाइड कर लो क्या चीज नहीं है, लिख लो उसको, और लिखने के साथ साथ ये भी चीज लिखो कि उसको पाना कैसे है। सीखो उन सब चीजों को। जब भी तुम सीखने जाते हो तुम्हारी ईगो इतनी ऊपर आ जाती है, तुम कहते हो कि मैं खुद से सीख लूंगा, खुद से हिट एंड ट्रायल कर लूंगा। इसलिए वर्ल्ड वाइड ज्यादातर लोग सक्सेसफुल नहीं बन पाते, because they don't want to learn from other people. तो start being grateful about the things which you have, क्योंकि जब तुम जिन चीजों के लिए ग्रेटफुल हो वो ग्रेटफुल रहोगे, तब जो यूनिवर्स है वो तुमको देगा और देगा कि यार ठीक है, ये इतनी सारी चीजों के लिए ग्रेटफुल है, इसको मैं और देता हूं। छोटे छोटे से कंसेप्ट हैं पर बहुत ज्यादा डीपर लेवल वाले कंसेप्ट्स हैं। अब बात है taking inspired action. This is the last thing. देखो दो तरीके के एक्शंस होते हैं, एक तो सिर्फ तुम एक्शंस कर रहे हो और एक होते हैं इंस्पायर्ड एक्शंस। अब इन दोनों में फर्क क्या होता है? एक्शंस के अंदर जब तुम एक्शंस करते हो ना, काम करते हो, तब तुम्हारे बिलीफ सिस्टम डगमगाएंगे, तुमको बिलीव नहीं होगा कि यार ये चीज़ वर्क करेगी नहीं करेगी, मैं जिसके लिए प्रिपरेशन कर रहा हूँ उसका रिजल्ट आएगा नहीं आएगा, जो बुक मैं पढ़ रहा हूँ वो बुक सही है नहीं है, राइट। वो तुम नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव ये सारे अपने थॉट्स लेके आ रहे हो, तो जो नेगेटिव और पॉजिटिव जब एक साथ मिलते हैं ना तो वो नेगेटिव ही बनता है। और इंस्पायर्ड एक्शंस होता है कि तुम कुछ भी एक्शंस करो, तुमको ये बिलीफ है कि भाई मेरे को फेवरेबल रिजल्ट आना ही आना है। तुमको इसका छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं, ये तुम आज ही करना। तुम जब भी बाहर रनिंग पर जाओ ना, दो तरीके से रनिंग करना। पहले रनिंग पे तो तुम सिर्फ नॉर्मल रनिंग करना, रनिंग करके वापस आ जाना। जब भी दूसरी बार रनिंग करो ना, तब तुम ध्यान रखना अपने पैरों पर। जब तुम पैरों को देख के भागोगे ना तब तुम गिर जाओगे। इसका मतलब क्या है? तुम पैरों को इसलिए देख रहे थे क्योंकि तुम्हारा पैरों पर भरोसा नहीं था, तुम्हारे दिमाग में डाउट क्रिएट हुआ, सेल्फ डाउट क्रिएट हुआ, तुम्हारे आ, कदम डगमगा गए। जब कदम डगमगा गए तुम्हारे, तब क्या हुआ? तब तो तुम गिर गए। Law of attraction और यूनिवर्स ऐसी काम करता है, राइट। तो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दिया हुआ है, जल्दी से एनरोल करो, फीस ज्यादा नहीं है, ट्रिपल एट फीस है। और अपने आप को अशिक्षित से शिक्षित बनाओ। नहीं करना ज्वाइन मत करो, तुम ही पीछे रह जाओ, क्योंकि जिन लोगों ने ज्वाइन कर लिया वो तो आगे निकल जाएंगे। So start learning and start become Shikhshit. Take care.